भाई ये आप देख सकते हैं बहुत सारे गोल्ड मेडल हैं। ये कोई गोल्ड मेडल बहुत सारे स्टूडेंट्स ने हासिल नहीं किए, बल्कि एक ही बच्चे ने हासिल किए। और माशाअल्लाह से चेक करें, ये गोल्ड मेडल अगर मैं गिनूं तो मेरे ख्याल है कि मैं गिनता गिनता थक जाऊंगा। माशाअल्लाह बड़ा अच्छा काम किया है एक मछेरे का बेटा। देखें बहुत सारे हमारे मछेरे फिशरमैन जो कम्युनिटी है उनके बच्चे इतने काबिल हैं, मगर बदकिस्मती से इग्नोर हैं। जिनके पास वसाइल है वो करवा लेते हैं, जिनके पास वसाइल नहीं है वो बेचारे कुछ नहीं, अपने वालिद का जो प्रोफेशन होता है उसको कंटिन्यू करके चलते हैं। मगर इस बच्चे ने जो कि बड़ी मेहनत की है और वालिद का भी एक बड़ा साथ था, और साथ होने के बाद पूरे पाकिस्तान की नुमाइंदगी की और पूरी दुनिया में चौथे नंबर पर और पाकिस्तान में पहले नंबर पर आया है। आज इनसे बात करते हैं किस चीज़ का मुकाबला था, किस चीज़ में आपने महारत हासिल की और पाकिस्तान का नाम रोशन किया, ये क्या मुकाबला था और कैसा फील कर रहे हैं आप?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम अमीर हमज़ा पांजरी है और I am the student of Kingston Islamic School and Education. तो ये World Scholar Cup में मैंने पार्टिसिपेट किया था, उसमें मेरी मेंटोर मैम सादिया अमरीन, उनका बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ because उन्होंने ही मुझे अपॉर्चुनिटी दी थी इसमें पार्टिसिपेट करने की।
हम्म।
और ये World Scholar Cup एक एकेडमिक क्वालिफिकेशन इंटरनेशनल इवेंट है जिसमें पूरी दुनिया से जो स्कॉलर्स हैं वो आते हैं और एक जगह कम्पीट करते हैं।
हम्म।
जो दुबई ग्लोबल राउंड था तो उसके अंदर मैं गया था, तो there were fifteen hundred scholar from thirty nations they were competed there और वहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह there scored seven medals in which four is gold and three is silver.
hmm.
Then I move forwards to the two months prior to Azerbaijan Baku region round and अल्हम्दुलिल्लाह there around thirteen medals.
ओ।
तो उसके अंदर as the alone representative of Pakistan I won thirteen medals in which seven is uh, seven is gold and uh, five is silver.
hmm. Hmm.
But in the one medal I got in the dimension of four in the four demedic.
Hmm.
So I feel very proud to represent my nation as the alone representative of Pakistan.
हम्म, तो मतलब आपने एक एक आपको लोग कहते होंगे एक मछेरे का बेटा गिल्ट फील तो नहीं करते, बल्कि फख्र फील करते होंगे कि जी एक मछेरे के बेटे ने पूरे पाकिस्तान की नुमाइंदगी की और सारे जितने भी मछेरे हैं उनका नाम रोशन किया।
नहीं, बिल्कुल गिल्ट किस चीज़ का फील करें because हमारा पैशन यही है और बिल्कुल really feel proud to be the fisherman community and as part of fisherman community.
hmm. हम्म।
तो जो भी मुझे बोलता है तो मैं इसको एक प्राउड लेता हूँ, बिल्कुल मुझे गिल्ट फील होती नहीं है।
हम्म, तो मतलब आपने मछेरे जितने भी लोग हैं हमारे, उनके बड़े शिकवे शिकायत होते हैं, बड़े मसाइल होते हैं, तो आपके अल्लाह ने बड़ी इज्जत दी है, तो उनके मसाइल के हल के लिए भी आप कोशिश करेंगे?
इंशाअल्लाह सी एम मुराद अली शाह ने मुझे यकीन दहानी करवाई है कि as ambassador of Sindh education minister, तो इंशाअल्लाह जहाँ तक मुझे पोस्ट मिलती है मैं सिंध के जितने भी इस तरह के एजुकेशन सेक्टर हैं मैं ज़रूर प्रमोट करूँगा।
हाँ, और सिंध हुकूमत ने भी आपके साथ ताउन किया है?
तो दो राउंड हुए हैं जो दुबई और अज़रबैजान में हुए थे, तो उसके अंदर I can't bear my sponsorship of the travelling charges and many fees of World Scholars Cup. तो उसके अंदर बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ मैं एफ सी एस मैनेजमेंट का, ज़ैब रहमान भट्टी साहब का और सरदार हुसैन शाह साहब का, because उन्होंने इस चीज़ में मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया, प्रमोट भी किया।
हम्म।
और जो अभी मेरे राउंड हो रहे हैं तो सिंध गवर्नमेंट ने मुझे यकीन दहानी करवाई है कि जो भी मेरे अभी एक्सपेंसिव होंगे because मैं बेयर नहीं कर सकता, तो जितने मेरे राउंड्स होंगे वो उसके पे करेंगे।
हम्म। बड़ी बड़ी ज़बरदस्त बात करी और मुझे बड़ा अच्छा लगा कि वज़ीर आला साहब की जानिब से एक बड़ा इनिशिएटिव है, ऐसे बच्चों को प्रमोट कर रहे हैं, बड़ा अच्छा है वज़ीर आला साहब, बल्कि ये भी शुक्रिया अदा करेंगे, हम भी शुक्रिया अदा करते हैं। ये जो मैं मेडल आप देख रहा हूँ, ये मेडल तो बड़ा मुख्तलिफ मुझे लग रहा है इन मेरे हाथ में जो मेडल्स हैं उनसे, तो इसके लिए क्या बड़ी मेहनत करनी पड़ी थी आपको या ऐसे ही बस हासिल कर लिया?
जी बिल्कुल, मैंने आपको बताया था कि एक मैंने मेडल लिया फोर डायमेंशन में, इज़ अ डायमेटिक मेडल। तो अभी मैंने आपको बताया था डिस्टिंक्टिव पीस है ये मेडल, और मुझे बहुत ज़्यादा फ़ख्र है इस मेडल हासिल होने में, बिकॉज़ के पाकिस्तान में किसी के पास भी नहीं है एक्सेप्ट मी।
अच्छा।
तो इस मेडल हासिल करने में बहुत ज़्यादा मेहनत थी। इसमें मेरे भाई मिस्टर उमैर पांजरी, उनकी बहुत सपोर्ट हासिल थी, बिकॉज़ ये एक इंटरनेशनल वो इवेंट है, तो हम हम एशियंस के एशियंस के लिए उन अंग्रेज़ों को बीट करना बहुत ज़्यादा डिफीट हो डिफिकल्ट हो जाता है।
हम्म हम्म
लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेरे भाई के सपोर्ट से, मेरे घर वालों की मेहनत से मैंने मेडल हासिल किया।
सुन रहे भाई, अंग्रेज़ों को डिफीट करना बड़ा मुश्किल होता है, तो भाई ये पाकिस्तान में बैठ के जो कि इनके वालिद की जानिब से बड़ा सपोर्ट था और उसने अपने आप को मनवाया और अंग्रेज़ों को डिफीट किया मुकाबले में, जो कि एक बड़ी अच्छी बात है। हम कहते हैं जी बाहर चले जाओ, अंग्रेज़ हैं फलाना है, पाकिस्तान के जो बच्चे हैं ना वो सबसे ज़्यादा महारत रखने वाले हैं, लेकिन बस वसाइल ना होने की वजह से पीछे रह जाते हैं। लेकिन ये अच्छी बात है कि इस बच्चे ने अपनी मेहनत से, अभी मुस्तकबिल में मैंने सुना है कि आप कहीं कतर जा रहे हो, एक बड़ा मुकाबला होने जा रहा है।
जी बिल्कुल, लास्ट टाइम की तरह जिस तरह दुबई ग्लोबल राउंड हुआ था, इस तरह भी कतर दोहा ग्लोबल राउंड हो रहा है, तो इंशाल्लाह ज़रूर उसमें शिरकत करूँगा। उसमें फिफ्टीन हंड्रेड स्कॉलर्स हैं फ्रॉम थर्टी नेशंस, तो इंशाल्लाह उनको ही कम्पीट करना मेरा फ़र्ज़ बन गया है और ज़रूर पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हुए मैं ज़रूर कम्पीट करूँगा।
तो वालिद का क्या फ़ख्र महसूस करते होंगे आपको देख के? वालिद की ख्वाहिश थी कि आप जो है वो इस तरफ निकलें या उनका पैशन था कि नहीं जी तुमको भी मछेरा ही बनना है?
नहीं नहीं बिल्कुल, वो मुझे पढ़ाई में बहुत ज़्यादा प्रमोट करते थे, जो भी मेरे स्कूल्स वगैरह थी तो बिल्कुल कहते थे कि पढ़ाई किताब आपकी बेहतरीन दोस्त है, तो उसके आमिल ही रहो और उसको ही अपना दोस्त बना के चलो।
हम्म तो अभी भी केमाड़ी में रिहाइश पजीर हो या फिर कहीं और शिफ्ट हो गए?
नहीं, मेरे स्कूल बहरिया टाउन में किंगस्टन इस्लामिक स्कूल, तो मुझे वहाँ पे मूव करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता था, तो मेरे घर वालों ने मुझे वहाँ पर ही शिफ्ट करवा दिया।
हम्म अच्छा, तो मतलब दोस्तों यारों से मुलाकात होती है जो कहते होंगे कि जी हमें भी आपकी तरह बनना है और इस तरीके से आगे निकलना है?
जी जी बिल्कुल, और ये भी इंशाल्लाह हर सिंध में जितने मेरे अगर जो ये पोस्ट एम्बेसडर ऑफ सिंध की अगर मैं इस पर प्रमोट हो जाता हूँ तो इंशाल्लाह ज़रूर मैं पूरे सिंध के लिए करूँगा।
भाई बड़ी बात है, देखें पूरे पाकिस्तान में मैं कहता हूँ, देखें मेरा दिल ये पुकारे आजा को तो सही लोग लाइक करते हैं, शेयर करते हैं। आज ये बच्चा जो पूरे पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहा है, जिसने पाकिस्तान में ढेरों गोल्ड मेडल हासिल किए और पाकिस्तान का नाम रोशन किया, वालिद का नाम रोशन किया। मच्छेरों की जो कम्युनिटी है ये बड़ी प्यारी कम्युनिटी है, इनके मसाइल भी बहुत ज़्यादा होते हैं, मगर इनके बच्चे निकल कर जब पाकिस्तान का नाम रोशन करते हैं तो बड़ी दिली खुशी होती है। और ये अपने वालिद को, प्रोफेशन को भी देख रहे हैं, उनके जो जो दोस्त यारों के जो बच्चे हैं उनको भी अच्छी लाइन पर लाने के लिए इंशाअल्लाह जद्दोजहद करेंगे, जो कि इनका बड़ा अच्छा अज़्म है। बाकी मुस्तकबिल बड़ा अच्छा है, अभी ये जा रहे हैं मेडल हासिल करने के लिए और इंशाअल्लाह जब ये मेडल हासिल करके वापसी यहाँ पर आएंगे तो भी हम आपको जो है वो इनसे मुलाकात करवाएंगे, जो कि बड़ा अच्छा होगा। और आखिर में कोई मैसेज देना चाहेंगे अपने दीगर नौजवानों को?
जी बिल्कुल, वहाँ पे मैं गया था तो बिल्कुल एक बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो गया था मुझे परफॉर्म करने के लिए, बिकॉज़ के अंग्रेज़ों को डिफीट करना उनकी उन्हीं की लैंग्वेज है और हम एशियंस हैं, तो हमें इंग्लिश करने में थोड़ा मुश्किल पेश आ जाती है, पेशन कोई हो सकती है।
हम्म।
तो लेकिन वहाँ पे आपको डरना नहीं है fear of failure is one of the most major factor our Asians has to be Asians तो हमें चीज़ें बिल्कुल फेयर ऑफ फेलियर हमें निकाल ही देना अपने दिल से।
हम्म।
तो वहाँ पे कुछ और पाकिस्तानी थे बहुत बहुत ज़्यादा डर रहे थे। तो बिल्कुल डरना नहीं है और एक फेयर ऑफ फेलियर एक यही मुस्तकबिल का पार्ट है तो इंशाल्लाह इसको निकाल के चलना है।
हम्म। बहुत शुक्रिया जी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जितने भी हमारे माहीगिर भाई हैं उनको फ़ख्र हो और पूरे पाकिस्तान को फ़ख्र होना चाहिए कि कोई भी प्रोफेशन ऐसा नहीं होता कि जिससे जो है वो गिल्ट फील किया जाए। माही गिरोह की चूँकि मेरी बड़ी ज़िंदगी इनके साथ गुजरी है, बड़े प्यारे लोग होते हैं, मेहमान नवाज लोग होते हैं और ये बड़े ज़बरदस्त किस्म के लोग हैं। मैंने देखा है बड़े परेशान इसलिए रहते हैं कि इंतज़ामी मामलात की वजह से परेशान है, माली वसाइल की वजह से परेशान है, मगर अल्लाह ने जो कि इनके वालिद हैं उनको एक सपोर्ट मिली अल्लाह की तरफ से और इनके बच्चे को जो है वो आगे बढ़ने का मौका मिला। अल्लाह पाक तमाम माही गिरोह के बच्चों को भी इसी तरीके से आगे बढ़ने का मौका मिला और ये जो बच्चा ये अज़म रखता है कि जितने भी माही गिरोह के बच्चे हैं उनकी सपोर्ट के लिए खड़ा रहेगा। अल्लाह हाफिज़।